बढ़ती जा रही Lawrence Bishnoi की ताकत, jail में रहकर कई गुना मजबूत हुआ गैंग। गैंग में नए लोगों को शामिल कर रहा नेहरा। Lawrence Bishnoi का राइट हैंड Sampat Nehra. नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है कैपिटल टीवी की खास पेशकश स्पेशल स्टोरी का। Lawrence Bishnoi, Lawrence Bishnoi को आज कौन नहीं जानता। अपने किए अपराधों के चलते पंजाब का Gangester Lawrence Bishnoi अब देश का भी सबसे बड़ा गैंगस्टर बन चुका है। यहाँ तक कि jail में रहकर भी उसके गैंग की ताकत बढ़ती ही जा रही है। Lawrence Bishnoi का दाहिना हाथ, राइट हैंड कहें जाने वाला Sampat Nehra गैंग में रोज नए लड़कों को शामिल कर रहा है और गैंग को और ज्यादा मजबूत बना रहा है। आज विस्तार से इसी Sampat Nehra के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कौन है लॉरेंस का ये खास गुर्गा। देश में कोई भी बड़ा अपराध हो तो एक नाम हर किसी के जहन में आता है। शक की सुई एक ऐसे इंसान पर जाती है जो अभी jail में बंद है। अब आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं वो कितना ताकतवर होगा जो कानून के डर को ताक पर रखकर jail से ही वारदात को अंजाम दे रहा है। वो कोई और नहीं, Lawrence Bishnoi ही है। पिछले कुछ सालों में पंजाब के इस गैंगस्टर की ताकत बढ़ती ही जा रही है। फिलहाल Lawrence Bishnoi jail में बंद है। पाँच दिन पहले कोर्ट ने पुलिस को उसकी रिमांड भी दी, लेकिन बावजूद इसके लॉरेंस के गैंग को कंट्रोल करना पुलिस के लिए बेहद मुश्किल होता जा रहा है। गैंग वॉर हो, हथियारों की सप्लाई या फिर हवाला का पैसा इधर-उधर भिजवाना हो, लॉरेंस गैंग इन सब में सबसे आगे है। हर एक हथियारों की तस्करी में लॉरेंस गैंग का नाम जरूर आता है। वहीं आजकल जो भी अपराध हो रहे हैं उसमें लॉरेंस का कनेक्शन सामने आ ही जाता है। अतीक हत्याकांड में भी लॉरेंस का नाम सामने आया। वहीं लॉरेंस के तार पाकिस्तान और आईएसआईएस से भी जुड़े होने की खबर सामने आई। अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम से भी लॉरेंस की दोस्ती की खबर सामने आ रही है। सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि जहां लॉरेंस jail में बंद है, वहीं jail के बाहर उसके कहने पर वारदात को अंजाम दिया जा रहा है। jail में रहते हुए लॉरेंस के गुर्गे उसके गैंग को दिन ब दिन मजबूत बनाने में लगे पड़े हैं।
Bishnoi Gang का एचआर मैनेजर शार्प शूटर्स को कर रहा रिक्रूट। पुलिस के मुताबिक jail में बंद लॉरेंस का सबसे खास Sampat Nehra लॉरेंस के लिए इन कामों को अंजाम दे रहा है। jail में बंद रहकर भी ये Sampat Nehra लॉरेंस के गैंग को बढ़ा रहा है। इसका काम है गैंग में नए-नए साथियों को जोड़ना, नए-नए लड़कों को Bishnoi Gang का हिस्सा बनाकर उन तक हथियार पहुंचवाना। Sampat Nehra Lawrence Bishnoi के साथ ही jail में बंद है, लेकिन सोशल साइट के लिए उसने इतना मजबूत नेटवर्क तैयार किया है कि इस गैंग में शामिल लोगों की संख्या दिन के साथ बढ़ती ही जा रही है। जिस तरह किसी संस्था को चलाने और लोगों की कमी को पूरा करने के लिए एचआर मैनेजर की जरूरत होती है, वैसे ही लॉरेंस के गैंग को चलाने और बढ़ाने के लिए Sampat Nehra Lawrence Gang का एचआर मैनेजर बना हुआ है, जो नए-नए लड़कों को गैंग में रिक्रूट कर रहा है। इसी के चलते Sampat Nehra का इस गैंग को बढ़ाने में काफी अहम रोल है। लॉरेंस गैंग में अब 600 से ज्यादा शार्प शूटर हैं। इतना ही नहीं, पंजाब के अलावा इसका गैंग हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली और यहाँ तक कि साउथ में भी फैल चुका है। दरअसल जब Sampat Nehra jail से बाहर था तो ये क्राइम करके साउथ भाग जाता था। वहां से अपनी पहचान बदलकर लंबे लंबे समय तक वहीं रहता था। इस दौरान ये वहां भी गैंग में लड़कों को शामिल करने का काम किया करता था। इसीलिए लॉरेंस का गैंग साउथ में भी तेजी से अपने पाँव पसार रहा है। लेकिन एक तरफ वो अब खुद jail में बंद है, लेकिन सोशल साइट पर इसका गैंग इतना मजबूत हो गया है कि इससे लोग बड़ी संख्या में जुड़ रहे हैं, जहां वो यूपी, हरियाणा, दिल्ली के हो या फिर साउथ के। डीएवी कॉलेज में लॉरेंस संपत की मुलाकात, नेशनल लेवल खिलाड़ी से बना अपराधी। अब लॉरेंस के इस राइट हैंड की क्राइम कुंडली पर थोड़ा नजर डाल लेते हैं। Sampat Nehra राजस्थान के रायगढ़ का रहने वाला है, लेकिन पिता रामचंद्र चंडीगढ़ पुलिस में एएसआई थे, तो बचपन पंजाब में ही बीता। Sampat Nehra खेलकूद में काफी अच्छा रहा, जिसके चलते वो national level decathlon hurdle race में सिल्वर मेडलिस्ट भी बना, जिससे ये तो साफ है कि Sampat Nehra कभी नेशनल लेवल का खिलाड़ी था। उसने कई पुरस्कार भी जीते थे, लेकिन पंजाब यूनिवर्सिटी में Lawrence Bishnoi के संपर्क में आने के बाद उसने क्राइम की दुनिया में कदम रख लिया, जिस मुलाकात ने संपत की जिंदगी बदल दी। संपत ने भी चंडीगढ़ के डीएवी कॉलेज से एडमिशन लिया। ये वही कॉलेज था जहां Lawrence Bishnoi पढ़ चुका था। आपको बता दें कि Sampat Nehra लॉरेंस से काफी जूनियर था। कॉलेज में वो लॉरेंस के बनाए ग्रुप सोपू का प्रेसिडेंट भी रहा और बस यही से शुरू हो गई उसकी क्राइम फाइल। संपत की मदद से लॉरेंस ने कई हथियारों को अमली जामा पहनाया। लॉरेंस हवाला के जरिए संपत को पैसे भिजवाता था। Lawrence Bishnoi ने सलमान खान को काले हिरन मामले में जान से मारने की धमकी दी थी। इसके लिए भी संपत ने एक्टर की रेकी भी की थी।
लॉरेंस के राइट हैंड की क्राइम कुंडली, Bishnoi Gang को बना रहा मजबूत। पहली बार संपत का नाम किसी आरोप में तब सामने आया जब साल 2016 में पहली बार Sampat Nehra को कार लूट के मामले में गिरफ्तार किया गया था, लेकिन जून 2017 में वो पुलिसकर्मियों की आंखों में मिर्च झोंककर फरार हो गया था, जिसके पीछे कई दिनों तक पुलिस लगी रही, लेकिन वो हत्थे नहीं लगा, जिसके बाद वो अपराध की दुनिया में ऐसा खो गया, उसके अपराध बढ़ते ही चले गए। संपत के ऊपर लगे मुकदमों की बात करें तो उस पर हरियाणा, पंजाब, दिल्ली और राजस्थान में कुल 25 मामले दर्ज हैं, जिसमें से 12 तो मर्डर के केस हैं। ये सिर्फ वो मुकदमे हैं जो पुलिस स्टेशनों की फाइलों में दर्ज है। कई मामले तो फाइलों तक पहुंच भी नहीं सके हैं। Lawrence Bishnoi Sampat Nehra की मदद से ही हत्याओं को अंजाम देता है। वहीं इस पर हरियाणा, पंजाब और राजस्थान पुलिस में 2 लाख का इनाम भी घोषित किया गया था। फिर साल 2018 में Sampat Nehra को हैदराबाद से गिरफ्तार किया गया था। उस समय ये बात सामने आई थी कि वो बॉलीवुड स्टार सलमान खान को मारने की साजिश रच रहा था। Lawrence Bishnoi ने सलमान खान को मारने का काम संपत को सौंपा हुआ था। वो रेकी करने के लिए सलमान के पीछे लगा था। तेलंगाना में पहचान छुपाकर वो अपने काम में जुटा हुआ था, लेकिन हरियाणा पुलिस ने उसे धर दबोचा। तब से jail में रहकर ही अब वो लॉरेंस के गैंग के लिए काम कर रहा है और नए-नए लड़कों को गैंग से जोड़कर लॉरेंस के गैंग को मजबूत बनाता है। लॉरेंस गैंग में अब तक 600 से ज्यादा शार्प शूटर जुड़ चुके हैं। वहीं बात करें तो ये पंजाब के अलावा लॉरेंस का गैंग हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली और यहाँ तक साउथ में भी फैल चुका है, जिसके चलते धीरे-धीरे लॉरेंस का गैंग देश भर में फैलता ही जा रहा है। पंजाब के Lawrence Bishnoi Gang ने हरियाणा, राजस्थान और दिल्ली के बाद यूपी के अंडरवर्ल्ड और माफिया के बीच गहरी पैठ बना ली है। हथियारों की सप्लाई, फरारी के दौरान वेस्ट यूपी से लेकर पूर्वांचल तक हाइड आउट हो या फिर सुपारी किलिंग और गैंग वॉर में दुश्मनों को निपटाने की बात ज्यादातर मामलों में लॉरेंस गैंग की संलिप्ति सामने आ रही है। हाल ही में जांच में पता चला है कि Gangester Lawrence Bishnoi ने वेस्ट यूपी के कुख्यात और पूर्वांचल के बाहुबली नेता के जरिए वेस्ट यूपी से लेकर पूर्वांचल तक अपने हाइड आउट और सप्लाई चेन बना ली है। देश के अंदर तो लॉरेंस अपने गैंग को गुर्गों और नेताओं की मदद से मजबूत कर ही रहा है, लेकिन वहीं दूसरी ओर संपत जैसे गुर्गों के चलते ही लॉरेंस अपने देश के बाहर भी कनेक्शन बना रहा है। लॉरेंस के दुबई और पाकिस्तान से जुड़े होने की भी खबर सामने आई है और वो दाऊद से दोस्ती कर नई साजिश रच रहा है। लेकिन NIA लगातार लॉरेंस से पूछताछ कर रही है, जिसमें नए-नए चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। फिलहाल लॉरेंस और संपत दोनों jail में बंद है, लेकिन इनका गैंग मजबूत होता जा रहा है, जिस पर भी शिकंजा कसने के लिए पुलिस लगातार एक्शन ले रही है। और वो दिन दूर नहीं जब जल्द ही Lawrence Bishnoi के साथ-साथ लॉरेंस गैंग का भी खात्मा होने वाला है। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।